नमस्कार, मैं डॉक्टर रजनीश कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूँ। हिंदी साहित्य का इतिहास सीरीज के अंतर्गत आज हम चर्चा करेंगे निर्गुण धारा के सूफी काव्य के तीन प्रमुख कवियों के ऊपर, जिसमें हमने कुतुबन, मंझन और मलिक मोहम्मद जायसी को शामिल किया हुआ है। प्रिय विद्यार्थियों, इस वीडियो लेक्चर के बहाने हम सूफी काव्य परंपरा के बारे में भी जानेंगे और समझेंगे कि किस तरीके से इस परंपरा का विकास हुआ और इसकी विषय वस्तु क्या रही और इन तीनों कवियों की रचनाओं में क्या समानता है, क्या असमानता है, कौन सी शैली किस कवि को प्रसिद्ध बनाती है। इन सभी बिंदुओं को हम आप सभी के सामने प्रस्तुत करेंगे और परीक्षाओं के दृष्टिकोण से भी चर्चा करेंगे, जो कि आगामी UP TGT PGT, UGC NET unit दो, सीयूईटी पीजी एंट्रेंस एग्जाम और असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी की परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए हमने इस सीरीज को बड़ी ही तन्मयता के साथ आगे बढ़ाने की कोशिश की है और हम पहुंच चुके हैं टॉपिक तेईस के ऊपर। तो उम्मीद करते हैं कि आप आज के वीडियो लेक्चर के माध्यम से कुतुबन, मंझन और मलिक मोहम्मद जायसी से संबंधित कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे, साथ में परीक्षाओं में आए हुए क्वेश्चंस के बारे में भी जानेंगे और महत्वपूर्ण तथ्यों से भी परिचित होंगे। तो चलते हैं, विस्तार से बात करते हैं कुतुबन, मंझन और जायसी के ऊपर।
कि कुतुबन चिश्ती वंश के शेख बुरहान के शिष्य थे और जौनपुर के बादशाह हुसैन शाह के आश्रित थे। पहला ही वाक्य आप देख रहे हैं कि बहुत ही ध्यान देने वाला वाक्य है। सवाल पूछा जा सकता है कि कुतुबन किस वंश से जुड़े हुए थे, तो चिश्ती संप्रदाय। जब आप सूफी काव्य पढ़ेंगे तो उसमें कई संप्रदायों की चर्चा की गई है, कई वंशों की चर्चा की गई है। कम से कम आप देखेंगे कि चार से पांच संप्रदाय हैं जिनसे कोई ना कोई कवि जुड़ा हुआ है। जहां तक कुतुबन की हम बात करें तो इनका संबंध चिश्ती संप्रदाय से रहा है। इनके गुरु यानी कि ये किसके शिष्य थे? शेख बुरहान के। तो दूसरा तथ्य आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है। कुतुबन किस जिले से जुड़े हुए थे? उत्तर प्रदेश के जौनपुर जिले से इनका संबंध था और इनके जो राजा थे या फिर ये जिसके दरबार में रहा करते थे उनका नाम था हुसैन शाह, जो कि जौनपुर में शासन कर रहे थे। तो ये चार पॉइंट आप देख रहे हैं कि चारों पॉइंट आपकी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चाहे तो ये सभी विकल्प में आ सकते हैं और सत्य असत्य असंगत वाले सवाल में पूछे जा सकते हैं। आप यूजीसी नेट की तैयारी कर रहे हैं तो भी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऐसे ही वर्तमान समय में बदलते हुए पैटर्न में सवाल पूछे जा रहे हैं। तो पहले पॉइंट से ही आपके मन मस्तिष्क में कुतुबन से संबंधित कई जानकारियां बैठ गई होंगी कि ये चिश्ती संप्रदाय से थे, इनके गुरु का नाम शेख बुरहान था, जौनपुर के बादशाह हुसैन शाह के आश्रित थे।
अब बात आती है कि इनका समय कब रहा होगा। इनका समय विक्रम की सोलहवीं शताब्दी का मध्य भाग यानी संवत 1550 था। संवत 1550 को जब हम ईस्वी में बदलते हैं तो समय निकलता है चौदह सौ तिरानवे ईस्वी, यानी कि कुतुबन का जो समय रहा है चौदह सौ तिरानवे ईस्वी के आसपास में रहा है। इनकी खास रचना कौन सी है जिसके वजह से कुतुबन को जाना जाता है? इन्होंने मृगावती नाम की एक कहानी चौपाई दोहे के क्रम से सन 909 हिजरी संवत में लिखी। संवत में अगर बदलेंगे हिजरी संवत को तो पंद्रह सौ अट्ठावन आएगा, जिसको ईस्वी में बदलेंगे तो 1501 ईस्वी। यहाँ पर दो तीन चीजें आपको ध्यान में रखनी है कि जब भी आप सूफी काव्य को पढ़ेंगे तो उसमें हिजरी संवत का उल्लेख बार-बार किया जाता है। जैसे आप पद्मावत भी पढ़ेंगे, मलिक मोहम्मद जायसी को पढ़ेंगे तो वहां पर भी हिजरी संवत नौ सौ सैंतालीस की चर्चा की जाती है। यहाँ पर देख रहे हैं कि 909 की चर्चा की गई है हिजरी संवत में। इसी को जब हम बदलते हैं तो 1501 ईस्वी होता है और संवत में जब बदलते हैं तो पंद्रह सौ अट्ठावन संवत होता है। तो देखिए बदलते हुए पैटर्न में सवाल पूछा जा सकता है कि मृगावती की रचना कुतुबन ने किस हिजरी में किया था, तो आपको 909 बिल्कुल ध्यान में रखना है। 909 हिजरी में मृगावती लिखी गई। अगर ईस्वी में पूछा जाएगा तो 1501 ईस्वी, अगर संवत में पूछा जाएगा तो पंद्रह सौ अट्ठावन संवत में यह रचना हुई थी। कैसी थी, एक कहानी के तौर पर इस रचना को किया गया था। वैसे भी अब सूफी कवियों को पढ़ेंगे तो उन्होंने हिंदू रीति रिवाज परंपरा को आधार बना के प्रेम कथा का वर्णन किया हुआ है। ठीक है, इसका जो, इसकी जो शैली रही है वो है चौपाई दोहे के क्रम में इन्होंने लिखा हुआ है। तो चौपाई अलग छंद है और दोहा क्या है, अलग छंद है, दोनों का अलग अलग लक्षण है। एक में सोलह सोलह मात्राएं और दूसरे में तेरह ग्यारह का क्रम होता है। तो यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि जो मृगावती है चौपाई दोहे के क्रम में लिखी गई है और मैंने इसके प्रकाशन या फिर समय के बारे में बता दिया। अब इसकी विषय वस्तु क्या है, किसको केंद्र में रखा गया है। मृगावती में चंद्रनगर के राजा गणपति देव के राजकुमार और कंचनपुर के राजा रूप मुरारी की कन्या मृगावती की प्रेम कथा का वर्णन है। यहां तक के तथ्य को बिल्कुल आपको ध्यान में रखना है। अलग-अलग अपने कॉपी पर आप नोट भी कर सकते हैं कि इसमें दो नगर की बात की गई है। एक तो है चंद्रनगर, यहाँ के राजा हैं गणपति देव, जिनके राजकुमार, उनका नाम नहीं दिया गया बल्कि पिता के नाम से ही यहाँ पर जाना जा, जा रहा है कि चंद्रनगर के राजा गणपति देव के राजकुमार और कंचनपुर के राजा रूप मुरारी की कन्या मृगावती की प्रेम कथा है।
तो मृगावती का नाम यहाँ पर दे दिया गया, उसका संबंध कहाँ से है? कंचनपुर से, और उनके पिताजी का नाम है रूप मुरारी। और चंद्रनगर के राजा गणपति देव के राजकुमार, यानी कि राजकुमार और मृगावती, इन दोनों की प्रेम कथा का वर्णन किया गया है। दोनों नगरों का नाम बिल्कुल ध्यान में रख लीजिए। हो सकता है कि पूछा जाए कि चंद्रनगर और कंचनपुर का उल्लेख किस सूफी काव्य में किया गया है, तो तुरंत आपके दिमाग में आना चाहिए कि यह है मृगावती। इस कहानी में कुतुबन ने क्या बताया है? इस कहानी के द्वारा कवि ने प्रेम मार्ग के त्याग और कष्ट का निरूपण करके साधक के भगवत प्रेम का स्वरूप दिखाया है। बीच-बीच में सूफियों की शैली पर बड़े सुंदर रहस्यमय आध्यात्मिक आभास भी इस रचना में मिलते हैं। तो आप देख रहे हैं कि मृगावती जो काव्य है ये प्रेम कथा वर्णन पर है और इसमें प्रेम मार्ग के त्याग और कष्ट दोनों का निरूपण करके भगवत प्रेम का स्वरूप दिखाया गया है। और कवि ने बीच-बीच में सूफियों की जो शैली है उसका बहुत ही सुंदर तरीके से रहस्यमय आध्यात्मिक का जो भाव है उसका भी यहाँ पर आभास दिलाया है। अगर कहानी की हम बात करें तो इसकी संक्षिप्त कहानी है, बड़ी ही इंटरेस्टिंग है। अगर पिछले साल के क्वेश्चन पेपर को आप देखेंगे तो एक दो सवाल इसकी कथा वस्तु से आया हुआ है। जैसा कि हमने बताया कि मृगावती की कथा वस्तु यहाँ पर देखिए चंद्रनगर ऊपर दिया गया है और यहाँ पर चंद्रगिरी गिरी दे दिया गया है। एक ही किताब में ज्यादा आप देख रहे हैं कि एक पेज भी अंतर नहीं है, फिर भी शब्दों का हेरफेर हो गया है। तो आपको चंद्रनगर और चंद्रगिरी दोनों को एक तरीके से एक ही मानना है। चंद्रगिरी के राजा गणपति देव का पुत्र और कंचन नगर के राजा रूप मुरारी की मृगावती नाम की राजकुमारी पर मोहित हुआ। कथा आप ध्यान में रखिए कि चंद्रगिरी के राजा गणपति देव का पुत्र कंचन नगर के राजा रूप मुरारी की जो पुत्री है मृगावती, उन पर मोहित हुआ। मृगावती जो है एक कला के लिए खास जानी जाती हैं। यह राजकुमारी उड़ने की विद्या जानती थी। ये देखिए छोटा सा वाक्य है लेकिन आगे की परीक्षाओं के लिए बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। पूछा जा सकता है कि किस सूफी काव्य में नायिका उड़ने की कला जानती है, तो तुरंत अब आप बता देंगे कि अब मृगावती नाम की जो रचना है या फिर काव्य है उसकी राजकुमारी उड़ने की विद्या जानती है। ये देखिए इंपॉर्टेंट है। जो भी चीजें मैं बता रहा हूं आप सभी के पास किताबें उपलब्ध होंगी, लेकिन पढ़ते वक्त कैसे नोट्स बनाया जाता है और उन तथ्यों की तरफ कैसे ध्यान दिलाया जाता है, यही मकसद है यहाँ पर हमारा आप सभी से जुड़ने का। तो मृगावती उड़ने की विद्या जानती थी। अनेक कष्ट झेलने के उपरांत राजकुमार उसके पास तक पहुंचा, पर एक दिन मृगावती राजकुमार को धोखा देकर कहीं उड़ गई, क्योंकि वो उड़ने की विद्या जानती थी। राजकुमार उसकी खोज में योगी होकर निकला।
अब यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि जहाँ मृगावती जो है उड़ने की कला जानती है, ठीक है, वहीं राजकुमार उसकी खोज में क्या बनकर जाता है, योगी बनकर जाता है। इसी तरीके से जब आप पद्मावत पढ़ेंगे तो वहां पर राजा रतन सेन भी देखेंगे आप कि योगी का वेश धारण करके लगभग सोलह हजार योगियों के साथ निकल पड़ते हैं पद्मावती की खोज में। तो कहीं न कहीं ये जो रचना है अपने परवर्ती रचनाओं को भी प्रभावित किया है। राजकुमार मृगावती की खोज में योगी होकर निकल पड़ा। समुद्र से घिरी एक पहाड़ी पर पहुंचकर उसने रुक्मणी नाम की एक सुंदरी को एक राक्षस से बचाया। कहानी में मोड़ आता है कि राजकुमार निकला है पद्मावती, मृगावती की खोज में, लेकिन उसे एक पहाड़ी पर रुक्मणी नाम की एक सुंदरी से परिचय होता है और वो संकट में है, एक राक्षस के चंगुल में फंसी हुई है, उससे राजकुमार बचाता है। ये सारे तथ्य आपकी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। अगर इन तथ्यों को नहीं ध्यान में रखेंगे तो यही तथ्य आपको परेशान करने लगेंगे। तो रुक्मणी एक नई पात्र आप देख रहे हैं कि मृगावती में है। मृगावती तो एक है ही, दूसरे नंबर पर रुक्मणी को भी ध्यान में रखना है, जिसकी रक्षा राजकुमार करता है, जो कि चंद्रनगर के गणपति देव के पुत्र के रूप में है। अंत में क्या होता है, जैसे फिल्मों में होता है कि नायक नायिका को बचाता है और फिर नायिका की शादी नायक से हो जाती है, यहाँ पर भी कुछ वही है। उस सुंदरी के पिता ने राजकुमार के साथ उसका विवाह कर दिया। आप देख रहे हैं कि मृगावती के बाद रुक्मिणी दूसरी पत्नी के रूप में राजकुमार की हो जाती है। अंत में राजकुमार उस नगर में पहुंचा जहां अपने पिता की मृत्यु पर राज सिंहासन पर बैठकर मृगावती राज्य कर रही थी। राजकुमार खोजते खोजते पहुंच गया और देखा कि मृगावती जो है अपने पिता, पिता के निधन के बाद वहां की रानी बन चुकी है और वहां पहुंच जाता है वो और लगभग बारह वर्ष रहता है। इस बारह को जरूर ध्यान में रखिए। राजकुमार मृगावती के साथ बारह वर्ष रहता है। पता लगाने पर राजकुमार के पिता ने घर बुलाने के लिए दूत भेजा। बीच में राजकुमार के पिता भी परेशान है कि आखिरकार गया कहाँ, तो उसको घर बुलाने के लिए एक दूत भेजा गया। जैसे ही पता चला, राजकुमार पिता का संदेशा पाकर मृगावती के साथ चल पड़ा और उसने मार्ग में रुक्मिणी को भी ले लिया। यानी कि आप देख रहे हैं कि राजकुमार अकेले जाकर राज्य कर रही मृगावती से मिलता है, रुक्मिणी नहीं गई है, लेकिन जैसे ही पिता का संदेश इसको मिलता है मृगावती को साथ लेकर चलता है और रास्ते में रुक्मणी को भी ले लेता है। राजकुमार बहुत दिनों तक आनंद पूर्वक रहा, पर अंत में आखेट के समय हाथी से घिरकर गिरकर मर गया। ये देखिए टर्निंग पॉइंट यहाँ पर आ रहा है, जो कि आपके लिए परीक्षा के लिए एक तथ्य है कि पूछा जा सकता है कि किस सूफीकाव्य का नायक हाथी से गिरकर मर गया। तो तुरंत आपके मन में आना चाहिए कि मृगावती का जो नायक है वो हाथी से गिरकर मर गया।
इतिहास में आपने पढ़ा होगा कि कई शासक घोड़े पर से गिरकर मर गए, कुछ पुस्तकालय के सीढ़ियों पर से गिरकर मर गए। अगर आपने इतिहास पढ़ा होगा तो जरूर कमेंट्स कर कर एक बार बताइएगा, क्योंकि मैं जब भी अपने बीए और एमए के बच्चों को पढ़ाता हूँ तो मैं यही कहता हूँ कि आप जब तक राजनीतिक इतिहास को ठीक से नहीं पढ़े रहेंगे तब तक हिंदी साहित्य के इतिहास को भी नहीं समझ पाएंगे। इसलिए हमारे विद्यार्थी तो इतिहास पढ़कर ही कक्षा में उपस्थित होते हैं। यहाँ पर मुझे उम्मीद है कि बहुत सारे विद्यार्थी जानते होंगे कि चौगान खेलते हुए घोड़े पर से कौन गिरकर मर गया था और पुस्तकालय की सीढ़ियों पर से गिरकर कौन मरा था। यहाँ पर एक नया आप पॉइंट देख रहे हैं कि मृगावती का जो नायक है वो भी आखेट खेलते हुए, शिकार खेलते हुए हाथी से गिरकर मर गया। ये सवाल पूछा जा सकता है, इसको नोट कर लीजिए। आगे उसकी दोनों रानियां प्रिय के मिलन की उत्कंठा में बड़े आनंद के साथ सती हो गई। सती होना आप देख रहे हैं कि एक तरीके से उस समय और समाज की तरफ भी संकेत कर रहा है। और दूसरी चीज है कि सूफीकाव्य परंपरा में इसी तरीके से नायिकाएं जो हैं सती हो गई। आप पद्मावत भी पढ़ेंगे, वहां पर भी इसी तरीके की चर्चा हुई है और मृगावती में भी आप देख रहे हैं। तो जैसे ही राजकुमार हाथी से गिरकर मर जाता है, ये दोनों रानियां मृगावती और रुक्मणी भी सती हो जाती हैं। और इसके बाद कुतुबन ने लिखा है, रुक्मिणी पुण्य वैसे ही मर गई, कुलवंती सत सो सती भई, बाहर वह भीतर वह हुई, घर बाहर को रहे न जोई, विधि का चरित न जाने आनु, जो सिरजा सो जही नियानु। तो ये देखिए पंक्तियां रही हैं, इन पंक्तियों को ध्यान में रखिए कि कुतुबन द्वारा लिखी गई है पंक्तियां और मृगावती से ली गई। ठीक है, तो ये छोटी सी कहानी थी मृगावती सूफीकाव्य की। तो हमने सोचा कि ई एम, ई एम आर एस के पाठ्यक्रम में लगा हुआ है तो कुतुबन को अपेक्षाकृत हम शॉर्ट में ही पढ़कर आगे निकल जाते हैं, इनकी रचनाओं को लेकर, इनके समय को लेकर, इनके गुरु को लेकर। लेकिन यहाँ पर मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने मृगावती की संक्षिप्त कहानी को भी समझ लिया होगा कि आखिरकार मृगावती कौन थी, किस कला में ये पारंगत थी और राजकुमार का निधन कैसे हुआ और बीच में एक और महिला पात्र आई हुई थी, उसका नाम क्या है।
अब हम बात करेंगे सूफीकाव्य परंपरा के अंतर्गत दूसरे नंबर पर आने वाले कवि मंझन के ऊपर। मंझन के बारे में आचार्य रामचंद्र शुक्ल लिखते हैं, इनके संबंध में कुछ भी ज्ञान नहीं है, केवल इनकी रची मधुमालती की एक खंडित प्रति मिली है जिसमें इनकी कोमल कल्पना और स्निग्ध सहृदयता का पता लगता है। मृगावती के समान मधुमालती में भी पांच चौपाइयों के उपरांत एक दोहे का क्रम रखा गया है, पर मृगावती की अपेक्षा इसकी कल्पना भी विशद है और वर्णन भी अधिक विस्तृत और हृदयग्राही है।
आप देख रहे हैं कि मंझन और मधुमालती पर विचार करते हुए आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने दो शब्दों पर बहुत जोर दिया है। पहला कोमल कल्पना और दूसरा जो शब्द है स्निग्ध सहृदयता। इन दोनों शब्दों को आपको भी ध्यान में रखना है कि अगर हम मधुमालती की विशेषताओं को ध्यान में रखें तो उसमें कवि मंझन ने कोमल कल्पना और सहृदयता दोनों का समावेश किया है। इसके पहले जो रचना थी मृगावती, पैटर्न उसी का है, लेकिन यहाँ पर बताया कि कुछ अंतर है। शुक्ल जी ने लिखा कि मृगावती के समान मधुमालती में पांच चौपाई और प्लस एक दोहा का जो पैटर्न रहा है, ज्यादातर आप सूफी कवियों में देखेंगे, सूफी काव्य के अंतर्गत उन्होंने इसी पैटर्न का प्रयोग किया है। इसके बहुत पहले हमने सत्यवती कथा के बारे में आप सभी से चर्चा की थी, जिसके रचनाकार कौन है आपके मन मस्तिष्क में आ गया होगा। मैं थोड़ा सा स्पेस दे रहा हूं। उसमें भी बताया गया कि पांच चौपाई और एक दोहा का पैटर्न अपनाया गया है। यहाँ पर मृगावती के बाद मधुमालती में भी इसी पैटर्न को अपनाया गया है। पांच चौपाइयों के उपरांत एक दोहे का क्रम रखा गया है। हाँ, मधुमालती मृगावती के अपेक्षा क्या है, कल्पना में विशद है, व्यापक है और वर्णन में भी अधिक विस्तार लिए हुए है और साथ में हृदयग्राही भी है। आगे लिखते हैं, आध्यात्मिक प्रेम भाव की व्यंजना के लिए प्रकृति के भी अधिक दृश्यों का समावेश मंझन ने किया है। कहानी भी कुछ अधिक जटिल और लंबी है, जो अत्यंत संक्षेप में नीचे दी जाती है। तो आपको कहानी ध्यान में रखना है और साथ में सूफी काव्य परंपरा का जो भी पैटर्न रहा है कि एक अलौकिक सौंदर्य की नायिका रहेगी, उसके प्रेम में नायक परेशान रहेगा, पागल रहेगा, उसकी खोज में निकलेगा। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि क्या ये कहानी वैसे ही है या फिर कुछ इसमें अलगाव भी है। तो लिखा गया यहाँ पर, कनेसर नगर के राजा सूरज भान के पुत्र मनोहर नामक एक सोए हुए राजकुमार को अप्सराएं रातों रात महारस नगर की राजकुमारी मधुमालती की चित्रसारी में रख आए। कहानी की शुरुआत अब देखिए कि कनेसर नगर के राजा सूरज भान के पुत्र मनोहर, यानी जो नायक है वो मनोहर है मधुमालती का, वो सोता हुआ पाया जाता है और चूंकि राजकुमार है, रातों रात अप्सराएं आती हैं और उसको राजकुमारी मधुमालती की चित्रसारी में रखा, सोया हुआ है और उठाकर उसको ले जाकर।
चित्रसारी में रख दी, यानी कि जो मधुमालती का एक तरीके से कमरा है, और आपने नायिकाओं के कमरों को देखा होगा कि उसको सजा कर रखती हैं काफी, तो इसीलिए यहाँ पर चित्रसारी का प्रयोग किया गया है। वहां जागने पर दोनों का साक्षात्कार, एक तो साक्षात्कार हम इंटरव्यू के दृष्टिकोण से देखते हैं, लेकिन अब आपको यहाँ पर साक्षात्कार शब्द को देखने के बाद मन में इंटरव्यू के प्रति जो डर होता है वो खत्म होगा। साक्षात्कार का मतलब ही होता है कि दो अपरिचित लोगों का मिलन। आप जब इंटरव्यू देने जाते हैं तो बहुत रेयर केस में कोई आपका परिचित हो रहा होगा, लेकिन यहाँ पर अपरिचित है, मनोहर को भी नहीं पता है और मधुमालती को नहीं पता है कि कौन है। दोनों का साक्षात्कार होता है, दोनों एक दूसरे पर मोहित हो गए। पूछने पर मनोहर ने अपना परिचय दिया और कहा, मेरा अनुराग तुम्हारे ऊपर कई जन्मों का है, इससे जिस दिन मैं इस संसार में आया उसी दिन से तुम्हारा प्रेम मेरे हृदय में उत्पन्न हुआ। जैसे ही मुलाकात होती है, अपने मनोभाव को, अपने हृदय में जो प्रेम है उसको दोनों एक दूसरे से आदान प्रदान कर रहे हैं। इसमें जो नायक है वो सबसे पहले अपनी बात को रख रहा है कि मेरा अनुराग तुम्हारे ऊपर कई जन्मों से, यानी कि इसमें कई जन्मों की भी बात की गई, पूर्व जन्म की भी इसमें बात की गई। इससे जिस दिन मैं इस संसार में आया उसी दिन से तुम्हारा प्रेम मेरे हृदय में उत्पन्न हुआ। प्रिय विद्यार्थियों, अगर आप लोगों ने एमपीपीएससी असिस्टेंट प्रोफेसर का क्वेश्चन पेपर देखा होगा तो उसमें एक सवाल पूछा गया है कि सूफी काव्य परंपरा में कौन सी रचना है जिसमें पूर्व जन्म की भी बात की गई है, तो वो रचना है मधुमालती। देखिए यहाँ पर बहुत बारीक से आप चीज को देखना है कि कई जन्मों की यहाँ पर बात की गई है, थोड़ा सा ये अंतर हो जाता है इस रचना के संदर्भ में। तो मनोहर अपनी बातों को रख देता है। बातचीत करते करते दोनों एक साथ सो गए और अप्सराएं राजकुमार को उठाकर फिर उसके घर पर रखा है। ये बीच बीच में आप देख रहे हैं कि अप्सराओं का काफी रोल है दोनों को मिलाने में। आपके लाइफ में भी इस तरीके के अप्सराएं जरूर होंगी। अप्सराएं खासतौर से मैं फ्रेंड्स बोलूं तो ज़्यादा बेहतर होगा। कई बार हमने देखा है अपने विद्यार्थी जीवन में भी, शोधार्थी जीवन में भी और यहाँ तक कि प्रोफेशनल जीवन में भी कि दो अजनबियों को मिलाने वाले आपके आसपास हमेशा घूमते फिरते हुए नजर आते हैं। तो ये अप्सराएं कभी राजकुमार को उठाकर राजकुमारी की चित्रसारी में ले जा रही हैं, कभी दोनों जब मिल जा रहे हैं तो राजकुमार को उठाकर उसके घर पहुंचा दे रही हैं। दोनों जब अपने अपने स्थान पर जगे तब प्रेम में बहुत व्याकुल, यानी देखिए यहाँ पर विरह है, अलग अलग जगह हो गए तो जाहिर सी बात है कि जो चीज बची वो कौन, प्रेम थी। राजकुमार वियोग से विकल होकर घर से निकल पड़ा।
और उसने समुद्र मार्ग से यात्रा की। जाहिर सी बात है कि सूफी काव्य परंपरा को यहाँ पर अपनाया गया है, तो जो नायक है वो अपनी प्रेमिका से मिलने के लिए व्याकुल होकर घर से निकलेगा ही निकलेगा और सामान्य रूप से नहीं पहुंचेगा, बल्कि कई बाधाओं को पार करते हुए पहुंचेगा। अगर मान लीजिए आपकी प्रेमिका नौकरी है, तो ऐसा नहीं है कि आप आसानी से नौकरी पा जाएंगे, बल्कि उसको पाने के लिए आपके मार्ग में समुद्र और पहाड़ जैसी बाधाएं उत्पन्न हो सकती हैं, कठिनाइयां आ सकती हैं। इन सभी रचनाओं से सीखने की जरूरत है। कई बार हम हिंदी पढ़ते पढ़ते बोर हो जाते हैं, लगता है कि इसका हमारे जीवन में क्या महत्व है, लेकिन आप देखेंगे कि अगर महत्व आप खोजेंगे तो जरूर उसमें से दिखाई पड़ेगा। मनोहर भी प्रेमिका से मिलने के लिए घर से निकल पड़ता है और समुद्र मार्ग से यात्रा करता है। मार्ग में तूफान आया जिससे इष्ट मित्र इधर उधर बह गए। राजकुमार एक पटरे पर बहता हुआ एक जंगल में जा लगा, जहां एक स्थान पर एक सुंदर स्त्री पलंग पर लेटी दिखाई पड़ी। पूछने पर जान पड़ा कि वह चित्त विश्रामपुर के राजा चित्रसेन की कुमारी प्रेमा थी। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो मधुमालती है उसमें बहु नायिका का भी चरित्र किया गया है। कई रचनाओं में आप देखेंगे सूफी काव्य में कि केवल एक नायक नायिका, लेकिन इसमें आप देख रहे हैं कि एक दूसरी नायिका का प्रवेश हो रहा है जिसका नाम है प्रेमा। तो आप अपने कॉपी पर जरूर नोट करिए, एक तरफ मनोहर, दूसरे तरफ मधुमालती, तीसरे तरफ प्रेमा। जैसे ही राजकुमार चित्त विश्रामपुर के पास पहुंचता है, वहां के राजा चित्रसेन की कुमारी प्रेमा थी, जिससे एक राक्षस जिसे एक राक्षस उठा लाया था। मनोहर कुमार ने उस राक्षस को मारकर प्रेमा का उद्धार किया। प्रेमा ने मधुमालती का पता बताकर कहा कि वह मेरी सखी है। यानी प्रेमा और मधुमालती एक दूसरे को जानती हैं पहले से। मैं उसे तुझसे मिला दूंगी। मनोहर को लिए हुए प्रेमा अपने पिता के नगर में आई। मनोहर के उपकार को सुनकर प्रेमा का पिता उसका विवाह मनोहर के साथ करना चाहता था, क्योंकि पिताजी को लगा कि मनोहर जैसा राजकुमार या फिर व्यक्ति जो हमारी बेटी के लिए काफी उपयुक्त हो सकता है, तो वो शादी करने का प्रयास करते हैं। पर प्रेमा यह कहकर अस्वीकार करती है कि मनोहर मेरा भाई है और मैंने उसे उसकी प्रेम पात्री मधुमालती से मिलाने का वचन दिया है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि प्रेमा का संबंध मनोहर से भाई का हो जाता है और वो अपनी बहन का जो धर्म है उसको निभाती है, उसकी प्रेमिका को मिलाने का प्रयास करती है और उसने वचन दिया है। यहाँ पर आप देख रहे हैं वचन को भी निभाने का प्रयास किया गया है।
आगे कहानी बढ़ती है कि दूसरे दिन मधुमालती अपनी माता रूप मंजरी के साथ प्रेमा के घर आई और प्रेमा ने उसके साथ मनोहर कुमार का मिलाप करा दिया। सवेरे रूप मंजरी ने चित्रसारी में जाकर मधुमालती को मनोहर के साथ पाया। जगने पर मनोहर ने तो अपने को दूसरे स्थान में पाया और रूप मंजरी अपनी कन्या को भला बुरा कहकर मनोहर का प्रेम छोड़ने को कहने लगी। जब उसने न माना तब माता ने श्राप दिया कि तू पक्षी हो जा। जब वो पक्षी होकर उड़ गई तब माता बहुत पछताने और विलाप करने लगी, पर मधुमालती का कहीं पता न लगा। मधुमालती उड़ती उड़ती बहुत दूर निकल गई। कुंवर चारा ताराचंद नाम के एक राजकुमार ने उस पक्षी की सुंदरता देख उसे पकड़ना चाहा। मधुमालती को ताराचंद का रूप मनोहर से कुछ मिलता जुलता दिखाई पड़ा। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक से अधिक नायक नायिकाओं का यहाँ पर जिक्र किया गया है और कैसे कहानी मोड़ ले रही है उसको भी आप समझ रहे होंगे। इसे वह कुछ रुक गई और पकड़ ली गई। ताराचंद ने उसे एक सोने के पिंजरे में रखा। एक दिन पक्षी मधुमालती ने प्रेम की सारी कहानी ताराचंद से कह सुनाई, जिसे सुनकर उसने प्रतिज्ञा की कि मैं तुझे तेरे प्रियतम मनोहर से अवश्य मिलाऊंगा। आप देख रहे हैं एक तरफ प्रेमा है, दूसरे तरफ ताराचंद है। ये ऐसे कैरेक्टर हैं जो कि प्रेम के महत्व को समझते हैं और अगर कोई किसी से प्रेम करता है तो उस प्रेम को पहुंचाने का प्रयास करने का प्रयास ये लोग कर रहे हैं। और वैसा ही ताराचंद भी यहाँ पर देखिए मनोहर से अवश्य मिलाने का प्रयास करता है। अंत में वह उस पिंजरे को लेकर महारस नगर में पहुंचा। मधुमालती की माता अपनी पुत्री को पाकर बहुत प्रसन्न हुई और उसने मंत्र पढ़कर उसके ऊपर जल छिड़का। वह फिर पक्षी से मनुष्य हो गई। आप देख रहे हैं इसमें कल्पना, जो विशद कल्पना की बात की गई थी, आ, इसी इन्हीं तथ्यों को ध्यान में रखते हुए कही गई थी। मधुमालती के माता पिता ने ताराचंद के साथ मधुमालती का ब्याह ब्याह करने का विचार प्रकट किया, पर ताराचंद ने कहा कि मधुमालती मेरी बहन है। उधर आपने देखा कि प्रेमा मनोहर को भाई बता रही थी, यहाँ पर मधुमालती जो है या ताराचंद जो है वो मधुमालती को अपना अपनी बहन बताता है और मैंने प्रतिज्ञा की है कि मैं जैसे होगा वैसे मनोहर से मिलाऊंगा। आ, आप देख रहे हैं कि इस रचना के केंद्र में मनोहर है, इसके इर्द गिर्द जितने भी पात्र हैं वो सब घूम रहे हैं। मधुमालती की माता सारा हाल लिखकर प्रेमा के पास भेजती है। मधुमालती भी उसे अपने चित्त की दशा लिखती है। वह दोनों पत्रों को लिए वे दुख कर।
दुख कर रही थी कि इतने में उसकी एक सखी आकर संवाद देती है। तो आप देख रहे हैं कि मधुमालती जो रचना है उसमें पत्र शैली का भी प्रयोग किया गया है। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो जो भी विद्यार्थी यहाँ पर आत्मीयता के साथ देख रहे हैं निश्चित तौर पर एग्जाम में सही जवाब देकर आएंगे। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो भी पत्र लिखा गया उस पत्र को एक सखी आकर देती है कि राजकुमार मनोहर योगी के वेश में आ पहुंचा है। मधुमालती का पिता अपनी रानी सहित दलबल के साथ राजा चित्रसेन के नगर में जाता है और वहां मधुमालती और मनोहर का विवाह हो जाता है। मनोहर, मधुमालती और ताराचंद तीनों बहुत दिनों तक प्रेमा के यहाँ अतिथि रहते हैं। एक दिन आखेट से लौटने पर ताराचंद प्रेमा और मधुमालती को एक साथ झूला झूलते देख प्रेमा पर मोहित होकर मूर्छित हो जाता है। मधुमालती और उसकी सखियां उपचार में लग जाती हैं। तो ये कुछ कहानी आप देख रहे हैं कि इसमें कल्पना का समावेश है, ठीक है, सहृदयता है। और इसके बाद आप देखेंगे कि वर्णन भी बहुत क्या है, विस्तृत है। आप इसमें घाउच पाउच हो जाएगा कि कौन किससे क्या है, कौन किसको प्रेम कर रहा है, कौन किसके प्रेम को पाने में सहायता दे रहा है। ये सारी चीजें इस कहानी में चल रही हैं। और ये चीज आपको ध्यान में रखना है कि मधुमालती की खंडित प्रति मिली, यानी कि कंप्लीट प्रति नहीं मिली। इसके आगे प्रति खंडित है, पर कथा के झुकाव से अनुमान होता है कि प्रेमा और ताराचंद का भी विवाह हो गया है। तो इसमें बहुविवाह, एक से अधिक नायक नायिकाओं का विवाह का वर्णन किया गया है, इसलिए सूफीकाव्य परंपरा में ये रचना थोड़ी सी अलग है। कई बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है और इसका आंसर है मधुमालती। आगे लिखते हैं, कवि ने यानी कि मंझन ने नायक और नायिका के अतिरिक्त उपनायक और उपनायिका की भी योजना करके कथा को तो विस्तृत किया ही है, साथ ही प्रेमा और ताराचंद के चरित्र द्वारा सच्ची सहानुभूति, अपूर्व संयम और निस्वार्थ भाव का चित्र दिखाया है। ये सभी बातें मधुमालती रचना को अलग करती हैं और मंझन को भी अलग करती हैं, इसलिए विशेष तौर पर आपको ध्यान में रखना है। जन्म जन्मांतर और योग्यंतर के बीच प्रेम की अखंडता दिखाकर मंझन ने प्रेम तत्व की व्यापकता और नित्यता का आभास दिखाया है। सूफियों के अनुसार यह सारा जगत एक ऐसे रहस्यमय प्रेम सूत्र में बंधा है जिसका अवलंबन करके जीव उस प्रेम मूर्ति तक पहुंचाने का मार्ग पा सकता है। सूफी सब रूपों में उसकी छिपी ज्योति देखकर मुग्ध होते हैं, जैसा कि मंझन कहते हैं, देखत ही पहचानियो तो ही, एही रूप जेहि छंद्रियो मोही, एही रूप बुत अहे छपाना, एही रूप रब सृष्टि समाना, एही रूप सकती और शिव।
यही रूप त्रिभुवन कर जीव, यही रूप प्रगटय बहुभेषा, यही रूप जग रंक नरेशा। यानी प्रेम को इसमें केंद्र में रखा गया है और ये माना गया है कि ये जो दुनिया है प्रेम सूत्र में बधी हुई है। इसलिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने सूफी काव्य परंपरा को अच्छा माना है और यहाँ तक कि उन्होंने कहा कि ये सभी मुस्लिम होते हुए भी हिंदू घरानों की कथाओं को अपनाएं और साथ में उसमें प्रेम सूत्र को केंद्र में रखें। ये बहुत बड़ी बात है जो कि आज भी वर्तमान समय में जरूरी है। आगे है कि ईश्वर का विरह सूफियों के यहाँ भक्त की प्रधान संपत्ति है, जिसके बिना साधना के मार्ग में कोई प्रवृत्त नहीं हो सकता, किसी की आंख नहीं खुल सकती। और है विरह अवधि अवगाह अपारा, कोटि माहि एक परैत प्यारा, विरह की जगत अविरथा जाही, विरह रूप यह सृष्टि सबाही, नयन विरह अंजन जिन सारा, विरह रूप दर्पण संसारा, कोटि माहि विरला जग कोई, जाहि शरीर विरह दुख होई, रतन की सागर सागर ही, गज मोती गज कोई, चंदन की वन वन उपजय, विरह की तन मन होई। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि पंक्ति को आपको ध्यान में रखना है कि कहीं ये नागमती का तो नहीं है। कई बार कंफ्यूजन हो जाता है जिस हिसाब से यहाँ पर विरह विरह शब्द कई बार आया हुआ है और क्वेश्चन मार्क भी यहाँ पर लगाया गया है। तो परीक्षाओं में जायसी के साथ साथ अन्य जो भी सूफी रचनाएं उनकी पंक्तियों को आपको ध्यान में रखना है ताकि कंफ्यूजन ना हो। तो आप ध्यान में रखेंगे कि ये सारी जो बातें कही जा रही हैं ये मधुमालती रचना से ली हुई हैं, मंझन कवि द्वारा लिखी गई। क्योंकि यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है, रतन से ऐसा लगेगा कि रतन सेन के बारे में बात की जा रही है, क्योंकि जिस तन्मयता से हमें नागमती वियोग खंड और नाग पद्मावत महाकाव्य पढ़ाया जाता है, उतनी तन्मयता से मंझन इत्यादि को बहुत कम आप देखेंगे कि क्लासेज में बताया जाता है और यही सब कई बार एग्जाम में आपके सामने कठिनाई पैदा कर देते हैं। लेकिन Anuraj Hindi Academy एक ऐसी जगह है जो कि उन बारीकियों को बताने वाली जगह है, तो आप तो जानते ही हैं। तो आगे हम जल देखते हैं कि जिसके हृदय में यह विरह होता है उसके लिए संसार स्वच्छ दर्पण हो जाता है और इसमें परमात्मा के आभास अनेक रूपों में पड़ते हैं। तब वह देखता है कि इस सृष्टि के सारे रूप, सारे व्यापार उसी का विरह प्रकट कर रहे हैं। ये भाव प्रेम मार्गी संप्रदाय के सब कवियों में पाए जाते हैं। प्रेम मार्गी संप्रदाय मतलब सूफी जो काव्य है या फिर सूफी रचनाकार है, सब में ये बातें पाई जाती हैं। मंझन की रचना का यद्यपि ठीक संवत नहीं ज्ञात हो सका है, पर यह निसंदेह है कि रचना विक्रम संवत 1550 और पंद्रह यानी कि पद्मावत का रचना काल के बीच में, और बहुत संभव है कि मृगावती के कुछ पीछे हुई, यानी जो इसका क्रम बन रहा है, इसीलिए आप देखेंगे कि क्रम पर आधारित जो भी रचनाएं पूछी जाती हैं वो इसी आधार पर है कि कौन किसके बाद हो सकती है, कौन किसके पहले हो सकती है। तो यहाँ पर आपको इतना तो ध्यान रखना है, इस तरीके से अपनी कॉपी में नोट कर लेना। अगर ये सीरियल नोट कर लेते हैं तो जाहिर सी बात है कि आगे का आप मैच कर लेंगे कि मृगावती के पीछे हुई है, यानी बाद में हुई है। इस शैली के सबसे प्रसिद्ध और लोकप्रिय ग्रंथ पद्मावत में जायसी ने अपने पूर्व के बने हुए इस प्रकार के काव्यों का संक्षेप में उल्लेख किया है। मलिक मोहम्मद जायसी ने बहुत अच्छा काम किया प्रतियोगी परीक्षार्थियों के दृष्टिकोण से भी और पेपर बनाने वालों की दृष्टि से भी, कि उन्होंने अपनी रचना पद्मावत में अपने पूर्ववर्ती जितने भी सूफी काव्य हैं उनके बारे में चर्चा कर ली। तो यहाँ से सवाल पूछे जा सकते हैं कि किस रचना में अपने पूर्ववर्ती सूफी रचनाओं के बारे में चर्चा की गई है, तो अब आपको ध्यान में रखना है कि वो रचना है पद्मावत। तो पूर्व के बने हुए सभी काव्यों का संक्षेप में उल्लेख किया है और उसके लिए पंक्तियां हैं कि विक्रम धसा प्रेम के बारा, सपनावती कह गयो पतारा, मधुपाछ मुग्धावती लागी, गगनपुर होइगा बैरागी, राजकुंवर कंचनपुर गयऊ, मिर्गावती कह जोगी भयऊ, साधे कुंवर खंडावत जोगु, मधुमालती कर किन्हु वियोगु, प्रेमावती कह सुरबर साधा, उषा लागे अनिरुद्ध बरबाधा। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि दो तीन रचनाओं का नाम है मृगावती, ठीक है, खंडावत, मधुमालती, ठीक है, प्रेमावती, तो ये सब रचनाएं। आगे लिखा गया कि इन पद्यों में जायसी के पहले के चार काव्यों का उल्लेख है, मुग्धावती, मृगावती, मधुमालती और प्रेमावती। इनमें से मृगावती और मधुमालती का पता चल गया है, शेष दो अभी नहीं मिले, यानी जब इतिहास ग्रंथ आचार्य रामचंद्र शुक्ल लिख रहे हैं तब तक नहीं मिले थे, अभी तक नहीं मिले, क्योंकि लोगों को लगा कि जब शुक्ल जी नहीं खोज पाए तो फिर हम लोग किस खेत की मूली हैं, तो लोगों ने बंद कर दिया काम। हाँ, कुछ कुछ नई रचनाएं आप देखेंगे कि खासतौर से मलिक मोहम्मद जायसी की अलग-अलग किताबों में दिखाई पड़ती। तो हमें इंपॉर्टेंट तरीके से याद करना है मृगावती को और मधुमालती को। लेकिन मान लीजिए बदलते हुए पैटर्न में पूछ लिया जाए कि जायसी ने अपने पहले के चार काव्यों का उल्लेख किया है, कौन-कौन से हैं, तो आप परीक्षा तक जरूर इन सभी रचनाओं को याद करिए, ठीक है। आगे लिखते हैं कि जिस क्रम से नाम आए हैं वह यदि रचना काल के क्रम के अनुसार माना जाए तो मधुमालती की रचना कुतुबन की मृगावती के पीछे ठहरती। कुल मिलाकर आचार्य शुक्ल यहाँ पर इस बात को कंफर्म करना चाहते हैं कि जो मधुमालती है वो मृगावती के बाद की रचना है, हम भी मान लेते हैं इसको। आगे है कि जायसी का जो उदाहरण दिया गया है उसमें मधुमालती के साथ मनोहर का नाम नहीं है, खंडावत नाम है। पद्मावत के हस्तलिखित प्रतियां प्रायः फारसी अक्षरों में ही मिलती हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है प्रिय विद्यार्थियों। हो सकता है कि बहुत सारे विद्यार्थी वीडियो को बीच में छोड़कर अपने महत्वपूर्ण कामों को करने में चले गए होंगे, लेकिन देखिए ये कितना महत्वपूर्ण तथ्य है। सवाल कई बार पूछा गया कि जिस पद्मावत, नागमती वियोग खंड इत्यादि को हम पढ़ते हैं उसकी जो हस्तलिखित प्रति है, यानी हाथ से लिखी गई प्रति है, वो देवनागरी लिपि में नहीं है बल्कि फारसी अक्षरों में मिलती है। ये कई बार सवाल पूछा गया है और नए बच्चे जो हैं वो जरूर इसको नोट करके रखें, पुरानों के लिए बातें पुरानी हो चुकी होंगी। तो यहाँ पर आप ध्यान में रखिए कि पद्मावत की जो हस्तलिखित प्रतियां पाई गई हैं वो फारसी अक्षरों में, यानी कि कहा जाए तो उर्दू भाषा में एक तरीके से लिखी गई हैं। उर्दू की लिपि क्या है? फारसी। और जो हम यहाँ पर आपके सामने स्लाइड प्रस्तुत कर रहे हैं वो देवनागरी लिपि में, ठीक है। हमारे बीए के विद्यार्थी जो खासतौर से बिहार के हैं, उन्होंने देवनागरी शब्द को देवनागरिक लिखना शुरू कर दिया, हालांकि जो कि गलत है, ठीक है ना। देवनागरी आप जरूर ध्यान में रखिए। हालांकि जब भी मैं कॉपी पर सिग्नेचर करने जाता हूं तो जरूर इसको ध्यान में रखता हूं। तो फारसी अक्षर और देवनागरी अक्षर उच्चारण में दोनों का मेल है, लेकिन लिखने में क्या है, अलग-अलग है। आप देखते हैं कि देवनागरी लिपि बाएं से दाएं यानी बी टू एच, और आप देखेंगे कि जो फारसी लिपि है वो दाहिने से बाएं की तरफ जाती है। ये है अंतर। आगे कि मैंने चार ऐसी प्रतियां देखी, मैंने मतलब आचार्य रामचंद्र शुक्ल लिखते हैं कि मैंने चार ऐसी प्रतियां देखी हैं जिन सब में नायक का ऐसा नाम लिखा है जिसे खंडा खंडावत, कुंडावत, कंडावत, गंधावत इत्यादि ही पढ़ सकते। ठीक है। केवल एक हस्तलिखित प्रति हिंदू विश्वविद्यालय के पुस्तकालय में ऐसी है जिसमें साफ मनोहर पाठ है। अब हिंदू विश्वविद्यालय कौन है? तो जाहिर सी बात है कि तुरंत आपके दिमाग में आ गया होगा, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, जहां पर आचार्य रामचंद्र शुक्ल शिक्षक के तौर पर थे और उन्होंने वहां के विश्वविद्यालय के जो लाइब्रेरी, आप लोग जानते ही होंगे विश्वनाथ मंदिर के बगल में लाइब्रेरी है, वहां के लाइब्रेरी में इन्होंने एक ऐसी पुस्तक देखी जिसमें साफ साफ मनोहर लिखा हुआ। उस्मान की चित्रावली में मधुमालती का जो उल्लेख है उसमें भी कुंवर का नाम मनोहर ही है। मधुमालती हुई रूप दिखावा, प्रेम मनोहर हुई तह आवा। अब ये देखिए मधुमालती के संबंध में जो बात कही गई है ये किस रचना में, आपको ध्यान में रखना है कि ये चित्रावली में, न कि मधुमालती में, ठीक है। और ये जो पंक्ति है ये मंझन की नहीं है बल्कि किसकी है, उस्मान की है। तो छोटी-छोटी चीजें जरूर ध्यान में रखिए आप। यही नाम मधुमालती की उपलब्ध प्रतियों में भी पाया जाता है। ठीक है, आगे है कि पद्मावत का पहले मधुमालती की बहुत अधिक प्रसिद्धि थी। पद्मावत के पहले अगर कोई प्रसिद्ध रचना थी तो वो मधुमालती थी। जैन कवि बनारसी दास ने अपने आत्मचरित में संवत 1660 के आसपास की अपनी इश्कबाजी वाली दिनचर्या का उल्लेख करते हुए लिखा है कि उस समय मैं हाट बाजार में जाना छोड़ घर में पड़े पड़े मृगावती और मधुमालती नाम की पोथियां पढ़ा करता था। ये बहुत बड़ी बात है और ये जो तथ्य है यहाँ पर, ये कई बार सवाल पूछा जा चुका है कि हिंदी में सबसे पहले अगर कोई आत्मकथा, जिसको कि आत्मचरित शब्द भी प्रयोग किया जाता है, किसने लिखा है, तो जैन कवि बनारसी दास। और क्या लिखा है, कौन सी रचना है, आ, आप सभी के लिए मैं होमवर्क दे रहा हूँ। ऐसा मैं जानता हूँ कि आप लोग जान रहे होंगे, तो हमारे गंभीर विद्यार्थी जरूर बताएंगे कि जैन कवि बनारसी दास की आत्मकथा का नाम क्या है। ठीक है, तो उसमें क्या है, इश्कबाजी वाली जीवनचर्या का उल्लेख उन्होंने किया है और उन्होंने बताया कि ये बाहर आना जाना बंद कर चुके थे और घर में पड़े पड़े क्या पढ़ते थे, मृगावती पढ़ते थे और मधुमालती। आप लोग क्या पढ़ते हैं, वन लाइनर किताबें पढ़ते होंगे, प्रैक्टिस सेट करते होंगे और Anuraj Hindi Academy पे जो भी नोट्स रूपी कम से सब्जेक्टिव तौर पर चीज़ें पढ़ाई जा रही होंगी उनको पढ़ते होंगे। लेकिन यहाँ पर देख रहे हैं कि बनारसी दास मृगावती और मधुमालती पढ़ते थे। कैसे पढ़ते थे, तब घर में बैठे रहे नाहिन हाट बाजार, मधुमालती मृगावती पोथी दोय उच्चार। तो दोनों पोथियों का उन्होंने गहन अध्ययन किया, इसलिए उनके मन में आया कि मैं अपनी आत्मकथा लिखूं। बहुत सारे विद्यार्थी कमेंट्स कर चुके होंगे कि बनारसी दास की आत्मकथा का नाम क्या है। आगे कि इसके उपरांत दक्षिण के शायर नसरती ने भी संवत 1700 में मधुमालती के आधार पर दक्कनी उर्दू में गुलशन इश्क के नाम से एक प्रेम कहानी लिखी। इस तथ्य को भी आप इंपॉर्टेंट करके नोट कर सकते हैं कि दक्षिण में शायर नसरती ने मधुमालती से प्रभावित होकर दक्कनी उर्दू में एक रचना लिखी जो कि प्रेम पर आधारित थी, उसका नाम था गुलशन इश्क। तो गुलशन इश्क के रचनाकार कौन है, नसरती। कवित सवैया बनाने वाले एक मंझन के पीछे हुए जिन्हें इनसे सर्वथा पृथक समझना चाहिए। अमंजन से टाइप ही एक व्यक्ति आगे चलकर कवित सवैया में मधुमालती लिखने का प्रयास किया, लेकिन आचार्य रामचंद्र शुक्ल का कहना है कि वो मंझन और ये मंझन दोनों क्या है।
ये प्रसिद्ध सूफी फकीर शेख मोहिदी मुहिउद्दीन के शिष्य थे और जायस में रहते थे।
यानी कि पहली ही पंक्ति को आपको ध्यान में रखना है कि मलिक मोहम्मद जायसी के जो गुरु हैं उनका नाम है शेख मोहिदी। कई बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है, इसलिए विशेष तौर पर ध्यान में रखना है। आगे शुक्ल जी लिखते हैं, इनकी एक छोटी सी पुस्तक आखिरी कलाम के नाम से फारसी अक्षरों में छपी मिलती है। यानी कि मलिक मोहम्मद जायसी की जो पुस्तक आखिरी कलाम है ये फारसी अक्षरों में छपी हुई है। आगे लिखते हैं, यह सन 936 हिजरी में यानी सन 1528 ईस्वी के लगभग बाबर के समय में लिखी गई थी। इसमें बाबर बादशाह की प्रशंसा है। कई बार परीक्षा में सवाल पूछा जा चुका है कि मलिक मोहम्मद जायसी ने अपनी किस पुस्तक में या अपने किस ग्रंथ में बाबर की प्रशंसा की है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर कि वो पुस्तक है आखिरी कलाम और किस अक्षर में लिखी गई है, फारसी अक्षरों में लिखी गई है। यानी आखिरी कलाम देवनागरी में नहीं लिखी गई है बल्कि फारसी लिपि में लिखी गई है। तो इन बिंदुओं को भी ध्यान में रखिए। आगे शुक्ल लिखते हैं, इस पुस्तक में मलिक मोहम्मद जायसी ने अपने जन्म के संबंध में लिखा है। हो सकता है कि सवाल पूछ लिया जाए कि मलिक मोहम्मद जायसी ने किस पुस्तक में अपने जन्म का उल्लेख किया है, तो ध्यान से आप सुनेंगे तो तुरंत आंसर दे देंगे, नहीं तो परीक्षा हॉल में आप बार-बार अपने दिमाग में लाएंगे कि हमने तो कई किताबों का अध्ययन किया था, लेकिन मलिक मोहम्मद जायसी ने किस पुस्तक में अपने जन्म का उल्लेख किया था, यह बहुत बड़ा सवाल बनकर उभर जाएगा। इसलिए आपको वहां पर आखिरी कलाम नामक पुस्तक को भी ध्यान में रखना है। ठीक है, क्या लिखते हैं वो, भा अवतार मोर नौ सदी तीस बरस ऊपर कवि बदी। यानी कि इन पंक्तियों का बहुत अर्थ जो है वो खुलता तो नहीं है, लेकिन ये माना जा सकता है कि जन्म काल को बताते हुए लिखते हैं कि 900 हिजरी माने तो दूसरी पंक्ति का यह अर्थ निकलेगा कि जन्म से 30 वर्ष पीछे जायसी कविता करने लगे और इस पुस्तक के कुछ पद्य उन्होंने बनाए हैं। यानी कि जब मलिक मोहम्मद जायसी लगभग 30 साल के आसपास में थे तब उन्होंने कविता लिखना शुरू किया था और सबसे पहले यहां पर आप देख रहे हैं आखिरी कलाम का ही उल्लेख हुआ है। इसके बाद हम बात करते हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी लिखते हैं, जायसी का सबसे प्रसिद्ध ग्रंथ है पद्मावत। यह भी सवाल कई बार पूछा जा चुका है, जायसी का सबसे प्रसिद्ध ग्रंथ कौन सा है? पद्मावत है। तो इसको तो बिना आप तैयारी किए भी तुरंत लगा सकते हैं, जिसका निर्माण काल कवि ने इस प्रकार दिया है। यानी कि मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत के प्रकाशन या निर्माण काल के बारे में खुद बताया हुआ है। एक यहाँ पर पंक्ति दी गई है, सन 927 आहा कथा आरंभ बैन कवि कहा।
आप अगर पिछले साल के क्वेश्चन पेपरों को देखेंगे, जो पुराने पेपर हैं, उसमें ये पंक्ति छोटी सी जो है, सन 927 आहा, पूछा गया है कि किस ग्रंथ के बारे में ये पंक्ति संकेत करती है। तुरंत आपके दिमाग में आना चाहिए कि पद्मावत के बारे में ये बात कही गई है। सन 927 आहा कथा आरंभ बैन कवि कहा, यानी इसका अर्थ होता है कि पद्मावत की कथा प्रारंभिक वचन यानी आरंभ बैन कवि ने 927 हिजरी यानी सन 1520 के ईस्वी के लगभग में कहे थे। हिजरी यहाँ पर शब्द प्रयुक्त किया गया है, तो आप अपने नोटबुक पर जरूर नोट कर लीजिए 927 बराबर 1520 ईस्वी। हिजरी यहाँ पर एक तरीके से फारसी कैलेंडर के आधार पर प्रयुक्त हुआ है। आचार्य शुक्ल लिखते हैं कि पर ग्रंथ के आरंभ में कवि ने मसनवी की रूढ़ी के अनुसार शाहे वक्त शेर शाह की प्रशंसा की है। अब आप देख रहे हैं कि आखिरी कलाम में उन्होंने बाबर की प्रशंसा की, लेकिन पद्मावत में आप देख रहे हैं कि शेर शाह सूरी की प्रशंसा की है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पर फैक्ट्स है जिसको कि आपको ध्यान में रखना है। यानी कि पद्मावत की शुरुआत मसनवी शैली में होती है, मसनवी की रूढ़ी के अनुसार शाह वक्त शेर शाह की प्रशंसा की गई है। और मलिक मोहम्मद जायसी ने लिखा है, शेर शाह दिल्ली सुल्तानु, चारह खंड तपै जस भानु, वही रा, वही छाज राज और पाटू, सब राजा भूई धरा ललाटू। यानी कि एक तरीके से इन पंक्तियों से प्रशंसा का भाव ही जागृत हो रहा है कि शेरशाह दिल्ली का सुल्तान है और चारों तरफ उसी का ही प्रभाव है, उसके सामने इस धरती पर कोई दूसरा राजा नहीं है। तो एक तो आपको दिमाग में रखना है कि मलिक मोहम्मद जायसी शेरशाह के समकालीन थे, ठीक है, ये तो एकदम फैक्ट्स क्लियर है। आगे शुक्ल जी लिखते हैं कि शेरशाह के शासन का आरंभ नौ सौ सैंतालीस हिजरी अर्थात 1540 ईस्वी से हुआ था। तो इससे आपके दिमाग में एक और चीज बननी चाहिए कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल की इतिहास दृष्टि क्या है। वो तुरंत इस निष्कर्ष पर नहीं पहुंच रहे हैं कि पद्मावत 1520 में लिखा गया था, क्योंकि जब आप मूल किताब पढ़ेंगे यानी कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जैसे लिखित किताबों को पढ़ेंगे तो आपके फैक्ट्स और क्लियर होंगे। अगर आप मार्केट की कोई गाइड नुमा किताब पढ़ेंगे तो हो सकता है कि कई किताबों में 1520 लिखा गया हो और कई किताबों में 1540 लिखा गया हो। तो यहाँ पर क्या होगा, आप पद्मावत के प्रकाशन वर्ष को लेके जीवन भर कंफ्यूज रहेंगे। लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि पद्मावत में एक जगह मलिक मोहम्मद जायसी ने 927 हिजरी का उल्लेख किया है, जिसको कि हम ईस्वी में कन्वर्ट करेंगे तो 1520 ईस्वी के आसपास वो समय आता है। लेकिन अगर थोड़ा सा हम जांच पड़ताल करें और शेरशाह सूरी के शासनकाल को देखें, वो कब गद्दी पर बैठते हैं, उनका शासन कब रहा है, तो वो चीज सामने उभर कर आती है कि 1540 ईस्वी के आसपास में ये ग्रंथ लिखा गया है। यानी कि इस दशा में यह संभव जान पड़ता है कि कवि ने कुछ थोड़े से पद्य तो 1520 ईस्वी में ही बनाए थे, पर ग्रंथ को 19 या 20 वर्ष पीछे शेरशाह के समय में पूरा किया था। तो इसलिए आपको यहाँ पर एक चीज और ध्यान में रखना पड़ेगा कि 1520 ईस्वी के आसपास में मलिक मोहम्मद जायसी पद्मावत को लिखना शुरू किए थे और 1540 ईस्वी के आसपास में पद्मावत पूरा हुआ, यानी कि इसको लिखने में लगभग 20 साल लगे। अगर यही सवाल परीक्षा में पूछ लिया जाएगा तो बहुत कठिन सवाल हो जाएगा। इसलिए जो भी विद्यार्थी यहाँ पर इस पूरे लेक्चर को सुन रहे होंगे उनका कॉन्फिडेंस भी बढ़ रहा होगा कि उनको एक ऑथेंटिक जानकारी यहाँ पर मिल रही है। आगे शुक्ल जी लिखते हैं, जिस बिंदु पर मैं बातचीत करने जा रहा हूं, अभी हाल ही में एक एग्जाम हुआ था, यूपी टीजीटी या पीजीटी में एक क्वेश्चन आया हुआ था और बहुत ही इस प्रश्न को लेकर विद्यार्थी तमाम किताबों को खंगाल रहे थे, लेकिन प्रश्न देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल के ही इतिहास ग्रंथ पर बना हुआ था। पद्मावत का एक बंगला अनुवाद अराकान राज्य के वजीर मगन ठाकुर ने सन 1650 ईस्वी के आसपास आलो उजाला नामक एक कवि से कराया था। और यही सवाल आया हुआ था पिछले साल के पेपर में यूपी टीजीटी या पीजीटी में कि पद्मावत का बंगला अनुवाद किसने किया था। तो ध्यान में आपको रखना है, आलो उजाला नामक एक कवि ने इसका अनुवाद किया था। करवाया कौन था? वजीर मगन ठाकुर। अब इस तथ्य को आप तमाम किताबों में खोजेंगे जो मार्केट में उपलब्ध हैं, वहां पर नहीं मिलेगा, क्योंकि जब आप गंभीरता से पढ़ेंगे तभी ये फैक्ट्स आपको मिलेगा। तो आलो उजाला बांग्ला अनुवाद है पद्मावत का, इसको बिल्कुल ध्यान में रखिए। 1650 ईस्वी के आसपास में ये अनुवाद कराया गया था, वजीर मगन ठाकुर ने इसको कराया था और इस अनुवाद में भी 927 ही पाठ माना गया है, यानी कि जो 1520 ईस्वी की बात कही जा रही है इस ग्रंथ में भी इसी को माना गया है। उन्नीस नौ सौ नौ सौ सत्ताईस, नौ सौ सत्ताईस जब हो रहा है तो इसको कन्वर्ट करेंगे तो 1520 ईस्वी हो जाएगा, ठीक है। और क्या उल्लेख किया गया है? शेख मोहम्मद जति जखन रचिल ग्रंथ संख्या सप्तविश नवशत, ठीक है। तो यहां पर देखिए दो तथ्य दिखाई पड़ रहे हैं। आगे आचार्य रामचंद्र शुक्ल इसको और क्लियर करेंगे। शुक्ल जी लिखते हैं, पद्मावत की हस्तलिखित प्रतियां अधिकतर फारसी अक्षरों में मिली हैं, जिसमें 27 और 47 प्रायः एक ही तरह लिखे जाएंगे। ये तथ्य यहां पर है जो कि पद्मावत के प्रकाशन वर्ष को या फिर उसके समय को थोड़ा सा दुविधा में डालता है, कंफ्यूजन में डालता है। उसका कारण शुक्ल जी बता रहे हैं कि चूंकि पद्मावत की हस्तलिखित प्रतियां फारसी अक्षरों में मिली हुई है। ये भी परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है। वैसे तो हम लोग तुरंत बता देते हैं कि पद्मावत अवधि भाषा में लिखा गया है और वो भी भाषा ग्रामीण अवधि है, लेकिन अगर हम हस्तलिखित प्रतियों की बात करेंगे तो फारसी अक्षरों में मिली हुई है, जहां पर 27 और 47 दोनों को लगभग एक ही तरह लिखा जाता है, तो इसलिए यहां पर कंफ्यूजन हो गया है। शुक्ल जी लिखते हैं कि इसमें कुछ लोगों को यह भी अनुमान है कि 47 को लोगों ने भूल से 27 पढ़ लिया है। ये देखिए यहां पर एक और फैक्ट्स है कि उसी 47 को 27 लोगों ने पढ़ लिया और उसका गलत पाठ करना शुरू कर दिया है। यानी कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ये मानते हैं कि 1540 ईस्वी में ही पद्मावत के समय को माना जाना चाहिए, तो इस चीज को आप ध्यान में रख सकते हैं। आगे लिखते हैं, जायसी अपने समय के सिद्ध फकीरों में गिने जाते थे। मान लीजिए इतना ही दूर तक यह कोटेशन पूछ लिया जाए कि किसका है तो तुरंत आप बता देंगे कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है। जायसी अपने समय के सिद्ध फकीरों में गिने जाते थे। अमेठी के राजघराने में इनका बहुत मान था। जीवन के अंतिम दिनों में जायसी अमेठी से 2 मील दूर एक जंगल में रहा करते थे, वहीं इनकी मृत्यु हो गई। तो ये फैक्ट्स है कि मलिक मोहम्मद जायसी अमेठी में ही अपने शरीर को त्यागा और अमेठी से 2 मील की दूरी पर। और ध्यान देने वाली बात है कि वो किसी महल में नहीं रहते थे बल्कि जंगल में रहते थे, यानी कि उनकी अगर आखिरी स्थिति को देखेंगे तो बहुत अच्छी नहीं होगी अगर आप थोड़ा सा ध्यान दें तो। तो जंगल में ही उनकी मृत्यु हो गई। अगला फैक्ट है काजी नसरुद्दीन हुसैन जायसी, एक नाम आप देख रहे हैं, काजी नसरुद्दीन हुसैन जायसी ने, जिन्हें अवध के नवाब शुजादौला से सनद मिली थी, अपनी यादाश्त में जायसी का मृत्युकाल 4 रजब नौ सौ उनचास हिजरी लिखा है। यह काल कहां तक ठीक है नहीं कहा जा सकता, यानी कि इसकी प्रामाणिकता पर भी संदेह है। आगे शुक्ल जी लिखते हैं मलिक मोहम्मद जायसी पर ही बातचीत करते हुए कि ये काने और देखने में कुरूप थे। मान लीजिए ये कोटेशन आ जाए कि किस कवि के बारे में ये बताया गया है, क्योंकि आप देखेंगे कि इन्हीं के आसपास में सूरदास भी थे, तो इनके तो नाम में ही लगा हुआ है और इस पे भी काफी डिबेट है कि ये जन्मांध थे या फिर बाद में अंधे हुए। यहाँ पर मलिक मोहम्मद जायसी के बारे में भी बताया जा रहा है, ये काने और देखने में कुरूप थे। तो मान लीजिए अगर ध्यान से आप नहीं पढ़ेंगे, ऑप्शन में सूरदास, जायसी, तुलसी इत्यादि रहेगा तो बहुत सारे बच्चे हो सकता है सूरदास पर लगाकर आराम से एग्जाम हॉल में बैठे रहेंगे, लेकिन बाद में पता चलेगा कि ये तो जायसी के बारे में कहा गया है। तो ध्यान में रखें यहाँ पर ये कोटेशन बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, ये काने और देखने में कुरूप थे। हालांकि मेरे हिसाब से ऐसे प्रश्न नहीं बनते हैं, फिर भी मान लीजिए किसी का दिमाग घूम गया और बना ही दिया तो फिर भी आप वहां पर कर लें।
आगे शुक्ल जी लिखते हैं, कहते हैं कि शेर शाह इनके रूप को देखकर हंसता था, इस पर यह बोले, मोहिका हंसेसी की को हरहरी, यानी मेरे ऊपर हंस रहे हो या जिसने मुझे बनाया है, क्योंकि ये देखने में काने तो थे ही, इसके अतिरिक्त कुरूप थे। जहां तक मैंने एक और किताब में पढ़ा हुआ था कि इनके चेहरे पर चिकन पॉक्स का एक तरीके से दाग था, तो कुरूप थे देखने में, बहुत बहुत ही हैंडसम टाइप के कवि नहीं थे मलिक मोहम्मद जायसी। इसलिए शेर शाह जो कि उस समय का शासक था, देखकर हंसता था। अचानक मलिक मोहम्मद जायसी ने कहा कि मेरे ऊपर हंस रहे हो या फिर जिस भगवान ने बनाया है उसके ऊपर हंस रहे हो। यहाँ पर यह बहुत बड़ी बात है, यानी कि आप किसी भी व्यक्ति को जो देखने में अच्छा नहीं हो या फिर कुरूप हो या फिर किसी भी दृष्टि से दिव्यांग हो, अगर कोई उस पर हंस रहा है तो ये पंक्ति वहां पर सटीक बैठती है कि किसके ऊपर हंस रहे हो, मेरे ऊपर या फिर जो ईश्वर ने मुझे बनाया है उसके ऊपर। तो ये पंक्ति भी कई बार परीक्षाओं में पूछी जा चुकी है कि किसकी है, तो मलिक मोहम्मद जायसी। आगे शुक्ल जी लिखते हैं, इनके समय में ही इनके शिष्य फकीर इनके बनाए भावपूर्ण दोहे चौपाइयां गाते फिरते थे। यानी कि मलिक मोहम्मद जायसी के जीवन काल में ही इनके जितने भी शिष्य थे, यहाँ पर किसी का नाम नहीं दिया गया है, यानी कि एक से अधिक शिष्य थे इनके, एक ग्रुप ही था, और वो सभी इनके जितने भी दोहे थे, चौपाइयां थी, सबको गाते फिरते थे। आगे जो पॉइंट दिया गया बहुत ही इंपॉर्टेंट है। शुक्ल जी लिखते हैं कि इन्होंने तीन पुस्तकें लिखी। हो सकता है सवाल पूछ लिया जाए कि मलिक मोहम्मद जायसी की कितनी पुस्तकों का उल्लेख आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपने इतिहास ग्रंथ में किया है, तो तीन पुस्तकों का उल्लेख किया है। एक तो प्रसिद्ध पद्मावत, दूसरी अखरावट, तीसरी आखिरी कलाम। तो पद्मावत, अखरावट, आखिरी कलाम का ही उल्लेख आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जायसी की पुस्तकों में किया है। तो इन तीनों को तो विशेष तौर पर आपको ध्यान में रखना है। वैसे आप अलग-अलग किताबें पढ़ेंगे तो और भी दो तीन रचनाएं आपको मिल जाएंगी, लेकिन इन तीनों को विशेष तौर पर ध्यान में रखना है और इनकी जो विषय वस्तु है उसको तो और ध्यान में रखना है। अखरावट में वर्णमाला के एक एक अक्षर को लेकर सिद्धांत संबंधित तत्वों से भरी चौपाइयां कही गई हैं। यहां पर ध्यान में रखना है, अखरावट में वर्णमाला के बारे में बताया गया है, इसके एक एक अक्षर को लेकर सिद्धांत संबंधित तत्वों से भरी चौपाइयां कही गई हैं। हो सकता है सवाल पूछ लिया जाए कि अखरावट किस छंद में लिखा गया है, तो चौपाइयों को आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। आगे लिखते हैं, इस छोटी सी पुस्तक में ईश्वर, सृष्टि, जीव, ईश्वर प्रेम आदि विषयों पर विचार प्रकट किए गए हैं। यानी कि अखरावट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसमें वर्णमाला का तो जिक्र किया ही गया है और सिद्धांत संबंधी तत्वों के बारे में बातचीत की गई है। इसके अतिरिक्त इस छोटी सी पुस्तक में ईश्वर, सृष्टि, जीव और प्रेम के बारे में भी विचार किया गया है। अगली पुस्तक है आखिरी कलाम। आखिरी कलाम में कयामत का वर्णन है और हमने ऊपर आप सभी को अभी बताया कि इसमें उन्होंने बाबर की भी प्रशंसा की है। तो इस तथ्य को भी आपको अपने दिमाग में रखना है, ये नहीं कि तुरंत भूल जाना है। ठीक है, आखिरी कलाम में कयामत का भी वर्णन है और बाबर की प्रशंसा भी की गई है। कई बार यह सवाल पूछा जा चुका है, कयामत का वर्णन किस पुस्तक में मलिक मोहम्मद जायसी ने किया है। पुस्तक की जगह पर कई बार ग्रंथ भी लिख दिया जाता है, तो कयामत का वर्णन आखिरी कलाम में किया गया है। आगे शुक्ल जी लिखते हैं, जायसी की अक्षय कीर्ति का आधार है पद्मावत। अगर सही मायने में कहा जाए तो जो जायसी की कीर्ति है, यश है, यानी जायसी जिसके लिए जाने जाते हैं, वो पुस्तक है पद्मावत, जिसके पढ़ने से यह प्रकट होता है कि जायसी का हृदय कैसा कोमल और प्रेम की पीर से भरा हुआ था। कई बार सवाल पूछा गया है कि मलिक मोहम्मद जायसी को प्रेम की पीर का कवि किसने कहा है, तो अब यहां पर आप सभी को बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है। और आप देखेंगे कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जब घनानंद के बारे में चर्चा करते हैं, आलम बोधा ठाकुर के बारे में चर्चा करते हैं, तो वहां भी इस शब्द का प्रयोग करते हैं। इसलिए बड़ा कंफ्यूजन सा होने लगता है कि प्रेम की पीर कवि किसको किसको कहा जाता है। तो फिलहाल आप यहां पर देख रहे हैं कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने प्रेम की पीर शब्द का यूज मलिक मोहम्मद जायसी के संदर्भ में किया हुआ है। आगे वे लिखते हैं, क्या लोक पक्ष में, क्या आध्यात्म पक्ष में, दोनों ओर उसकी गूढ़ता, गंभीरता और सरसता विलक्षण दिखाई देती है। यानी पद्मावत जायसी की अक्षय कीर्ति का आधार है, इसमें प्रेम का महत्व प्रतिपादित किया गया है। जायसी का हृदय कैसा कोमल था, इस पद्मावत से भी पता चलता है। पद्मावत में लोक पक्ष, आध्यात्म पक्ष दोनों को बहुत ही गुणता, गंभीरता और सरसता के साथ प्रस्तुत किया गया है। आगे वो कबीर दास से तुलना करते हुए लिखते हैं, यानी आचार्य रामचंद्र शुक्ल लिखते हैं, कबीर ने अपनी झाड़ फटकार के द्वारा हिंदुओं और मुसलमानों के कट्टरपन को दूर करने का जो प्रयास किया वह अधिकतर चिढ़ाने वाला सिद्ध हुआ, हृदय को स्पर्श करने वाला नहीं। यहां पर एक बार फिर से आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कबीर को याद किया है। कबीर को याद करते हुए कहते हैं कि कबीर ने भी हिंदुओं और मुसलमानों को एकजुट रहने का प्रयास करवाया, लेकिन वो जो भी प्रयास उन्होंने किया अधिकतर चिढ़ाने वाला ही सिद्ध हुआ, हृदय को स्पर्श करने वाला नहीं हुआ। आगे लिखते हैं, ये जो कोटेशन मैंने अभी बताया ये भी कई बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है कि ये किसका कोटेशन है, तो तुरंत आप ध्यान में रखिए कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल का ये कोटेशन है।
आगे लिखते हैं कि मनुष्य मनुष्य के बीच जो रागात्मक संबंध है वह उसके द्वारा व्यक्त न हुआ। अपने नित्य के जीवन में जिस हृदयाभास का अनुभव मनुष्य कभी-कभी किया करता है उसकी अभिव्यंजना उससे न हुई। ये भी मलिक मोहम्मद जायसी के संदर्भ में आचार्य रामचंद्र शुक्ल लिखते हैं। आगे वे तुलना करते फिर से लिख रहे हैं, कुतुबन, जायसी आदि इन प्रेम कहानी के कवियों ने प्रेम का शुद्ध मार्ग दिखाते हुए उन सामान्य जीवन दशाओं को सामने रखा जिनका मनुष्य मात्र हृदय पर एक सा प्रभाव दिखाई पड़ता है। यानी वो बार-बार सूफी कवियों की तुलना कबीर की से करते हैं, जहां कबीर भी प्रेम, गुरु इन सब के महत्व को प्रतिपादित करते हैं, लेकिन जिस हिसाब से रागात्मक संबंध और हृदय की कोमलता का स्पर्श होना चाहिए वो नहीं होता है, बल्कि उसमें क्या होता है, आक्रामकपन रहता है, चिढ़ाने वाला ही वहां पर भाव दिखाई पड़ता है। अगर कबीर के दृष्टिकोण से देखें शुक्ल जी उनको कैसे उनका मूल्यांकन कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर कह रहे हैं कि कुतुबन जायसी आदि जो भी कवि रहे हैं इन्होंने अपने प्रेम कहानी के माध्यम से प्रेम का शुद्ध मार्ग दिखाते हुए उन सामान्य जीवन दशाओं को सामने रखा जिनका मनुष्य मात्र के हृदय पर एक सा प्रभाव दिखाई पड़ता है। यानी कि इन सभी को श्रेष्ठ उन्होंने माना है शुक्ल जी ने, तो इसको भी ध्यान में रखिए। आगे का जो कथन है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लिखते हैं, हिंदू हृदय और मुसलमान हृदय आमने सामने करके अजनबीपन मिटाने वालों में इन्हीं का नाम लेना पड़ेगा। अब इन्हीं का नाम लेना पड़ेगा मतलब कुतुबन और जायसी का नाम लेना पड़ेगा। तो यहां पर ध्यान में आप रखिए कि ये भी कोटेशन आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है कि हिंदू हृदय और मुसलमान हृदय आमने सामने करके अजनबीपन मिटाने वालों में इन्हीं का नाम लेना पड़ेगा। यानी सूफी कवियों में कुतुबन जायसी का विशेष तौर से उल्लेख किया गया है। आगे लिखते हैं, इन्होंने मुसलमान होकर इन्होंने मुसलमान होकर हिंदुओं की कहानियां हिंदुओं की ही बोली में पूरी सहृदयता से कहकर उनके जीवन की मर्म स्पर्शनी अवस्थाओं के साथ अपने उदार हृदय का पूर्ण सामंजस्य दिखा दिया। यह कथन बहुत बार पूछा जा चुका है कि किसका है, तुरंत आपके दिमाग में आ गया होगा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल मलिक मोहम्मद जायसी के संदर्भ में। आगे लिखते हैं, कबीर ने केवल भिन्न प्रतीत होती हुई परोक्ष सत्ता की एकता का आभास दिया था, प्रत्यक्ष जीवन की एकता का दृश्य सामने रखने की आवश्यकता बनी थी, यह जायसी द्वारा पूरी हुई। इस कथन को आपने पिछले साल के क्वेश्चन पेपर में कहीं न कहीं जरूर देखा होगा, यूजीसी नेट में यह कथन आ चुका है। यानी आचार्य रामचंद्र शुक्ल लिखते हैं, कबीर ने केवल भिन्न प्रतीत होती हुई परोक्ष सत्ता की एकता का आभास दिया था, प्रत्यक्ष जीवन की एकता का दृश्य सामने रखने की आवश्यकता बनी थी, यह जायसी द्वारा पूरी हुई। यानी कि जिस चीज की शुरुआत कबीर ने किया था।
उसको पूरा किया जायसी ने। दोनों का रास्ता अलग अलग था, लेकिन लेकिन जो उद्देश्य था वो एक ही था, प्रेम का प्रतिपादन करना। ठीक है, प्रेम को स्थापित करने के लिए कबीर कई बार आक्रामक हो जाते थे, दोनों समुदायों को समझाते थे, लेकिन मलिक मोहम्मद जायसी बड़े ही कोमलता के साथ, बड़े ही सामंजस्य, पूर्ण सामंजस्य के साथ, और उसमें हृदय के बार बार हृदय पर जोर दिया जा रहा है, हृदय का पूर्ण सामंजस्य दिखाकर प्रेम को स्थापित किया है। तो कोटेशंस को बिल्कुल ध्यान में रखिए। बार बार मैं कई बार रिपीट करता हूं इन कथनों को ताकि आपके दिमाग में ये बैठती जाए और परीक्षा में जैसे ही आप देखें तुरंत आप चहक उठें कि हमने इसको पढ़ा है। Anuraj Hindi Academy में हमने इन कथनों को पढ़ा था। हालांकि ये आपके पास पुस्तक होगी, आप अपने से भी पढ़ सकते हैं, लेकिन जब कोई चीज किसी के द्वारा बताई जाती है तो वो दिमाग में बड़ी तेजी के साथ बैठती है, और यही है प्रेम का प्रतिपादन। अगर आप आत्मीय लगाव के साथ पूरे वीडियो लेक्चर को देखेंगे तो आपको इस चैनल से प्रेम हो जाएगा। तो उम्मीद है कि आज का ये वीडियो लेक्चर आप सभी को पसंद आया होगा। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।